हेलो दोस्तों, माइसेल्फ वीरेंद्र गुर्जर। और अगर आपने हमारे YouTube channel Indian Ayurvedic doctor को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको सब्सक्राइब करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट्स मिलती रहें। तो पिछले वीडियो में अपन ने सेवन्थ चैप्टर के बारे में पढ़ लिया था। इस वीडियो में अपन एट्थ चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है अवाक शीर्षियम इंद्रियम। ठीक है, तो आप जो है चैप्टर में आगे बढ़ते हैं अपन। तीन दिन में रोगी की मृत्यु, मतलब ये यहाँ पे जो है तीन दिन के अरिष्ट बता रहे हैं। ठीक है, तीन दिन का अरिष्ट बता रहा है कि कौन से जो है तीन दिन में रोगी की मृत्यु हो जाती है, कौन से लक्षण दिखाई देते हैं अरिष्ट के कि तीन दिन में मृत्यु हो जाती है। तो इसमें देखना तीन दिन के अरिष्ट में जिस प्राणी की परछाई में सिर नीचे और पैर ऊपर की ओर हो, तो अगर प्राणी की परछाई बन रही है और उस परछाई में जो है सिर नीचे की ओर दिख रहा है और पैर जो है ऊपर की ओर दिख रहे हैं, तो इस प्रकार के लक्षण दिखें तो उसकी जो है क्या होता है, तीन दिन में मृत्यु हो जाती है। या फिर बिना सिर की परछाई दिखे, नेत्र की पलकों, पलकों को बोलते हैं वर्तम। ठीक है, आयुर्वेद में अपने जब अपन फाइनल ईयर पढ़ेंगे तो वहाँ पे जो है ई एन टी आएगी तो उसमें और अच्छे से पता लग जाएगा। तो पलकों को क्या है, वर्तम बोलते हैं। तो नेत्र की पलकों का जटा बनना, शोथ के कारण पलकें ना मिल पाए। तो कह रहा है कि अगर नेत्र की पलकों, पलकों को क्या बन रहा है, जटा बन रहा है, ठीक है, या फिर जो है शोथ के कारण पलकें ना मिल पाए, या फिर शोथ के कारण जो है पलक ऊपर और नीचे की जो पलकें होती हैं वो नहीं मिल पा रही हैं, मतलब पलकें बंद नहीं हो रही हैं। फिर भौहों तथा सिर में सीमंत व आवर्त सहसा हो जाए। तो ये कह रहा है कि भौहों तथा सिर में सीमंत व आवर्त सहसा हो जाए, तो भौहें मतलब आईब्रो में या फिर सिर में क्या हो रहा है, सीमंत या फिर आवर्त अगर अचानक से हो जाते हैं, ठीक है, तो इस प्रकार के लक्षण जो दिखाई देते हैं, ये चार लक्षण बता रखे हैं। तो ये चार लक्षण जिस रोगी रोगी में दिखाई देते हैं उसकी क्या हो जाती है, तीन दिन में मृत्यु हो जाती है रोगी की। उपरोक्त स्वस्थ में हो तो छः दिन में मृत्यु। ये कह रहा है कि ऊपर के जो चारों लक्षण हैं अगर ये स्वस्थ व्यक्ति में होते हैं तो उसकी मृत्यु कितने दिन में हो जाती है, छः दिन में हो जाती है। अब आगे बता रहा है केस विषयक अरिष्ट। तो केस से रिलेटेड जो है अरिष्ट बता रहा है। तो इसमें देखना बिना तेल लगाए तेल के समान प्रतीत हो। ये कह रहा है कि बिना तेल लगाए जो है ना शरीर पे वो तेल नहीं लगा रखा, मतलब शरीर पे नहीं, केस विषय, केस विषय आ रहे हैं। तो ये कह रहा है कि बालों में है ना उसने तेल नहीं लगाया, लेकिन फिर भी जो केस है वो किसके समान प्रतीत हो रहे हैं, जैसे कि उनमें तेल लगा लिया हो। तो केस जो है बिना तेल लगाए तेल के समान प्रतीत हो या उखाड़े जाने पर वेदना न हो।
ठीक है। तो इस प्रकार के जो लक्षण दिखते हैं वो क्या होते हैं, अरिष्ट के लक्षण होते हैं। तो इसमें यहाँ पे देखना, उखाड़े जाने पर वेदना ना हो, अगर केशों को उखाड़े जाने पर वेदना नहीं होती है तो वो क्या होता है, छह दिन का अरिष्ट होता है, छह दिन में मारक। तो उस व्यक्ति रोगी की मृत्यु जो है छह दिन में हो जाती है। तो छह दिन के अरिष्ट पूछे तो कौन सा हो गया, उखाड़े जाने पर वेदना, मतलब केशों को उखाड़े जाने पर वेदना ना हो, तो वो रोगी कितने दिन का अरिष्ट होता है, छह दिन का अरिष्ट। अब आगे देखते हैं नासा विषयक अरिष्ट। तो मतलब नासा, नासा नाक, नाक से रिलेटेड अरिष्ट देखना, टेढ़ी, शोथयुक्त, शुष्क, स्थूल, नासिका द्वार अधिक खुले या अधिक बंद हो। तो ये कह रहा है कि अगर नाक जो है टेढ़ी होती है, शोथयुक्त होती है, है ना, शोथ से युक्त है नाक, शुष्क है, ठीक है, मतलब उसमें श्लेष्मा कफ वगैरह नहीं है, स्थूल है, या फिर नासिका द्वार है ना वो अधिक खुले हुए हैं या फिर अधिक बंद है, तो इस प्रकार के जो लक्षण होते हैं वो नासा से रिलेटेड अरिष्ट विषयक लक्षण है। अब यहाँ पे देखते हैं जीवा विषयक अरिष्ट, मतलब जीवा से रिलेटेड अरिष्ट देख रहे हैं। ये कह रहा है कि जीवा अगर निश्चल हो, ठीक है, मतलब उसमें चलता है ही नहीं, चंचलता है नहीं, अगर वो भारी है, ठीक है, भारी होगी तभी तो निश्चल होगी, तो इस प्रकार दोनों दे दिया, निश्चल हो, भारी हो, कंटकाकार हो, उसका आकार कैसा होता है, कंटक के आकार की, अंकुरों से अधिक व्याप्त हो, तो वो अंकुर जो है उसके ऊपर अधिक है, अंकुरों से अधिक व्याप्त है, श्यावरण, श्यावरण की हो, शुष्क हो और शोथयुक्त हो, तो इस प्रकार के लक्षण अगर जीवा में दिखते हैं तो वो क्या होते हैं, अरिष्ट के लक्षण होते हैं। अब आगे देखते हैं आयु क्षय। तो आयु क्षय में बता रहा है कि हाथ पैर शीतल हो, मन्या व तालु क्रूर हो, तो उसमें क्या होता है, उसका आयु का क्षय होता है, ठीक है, मतलब उसकी आयु जो है कम होती है रोगी की। तो हाथ पैर अगर शीतल है, दोबारा से बता रहा हूँ कि हाथ पैर अगर शीतल है और मन्या, मन्या मतलब गर्दन को बोलते हैं, और तालु ये कठिन है, क्रूर है, ठीक है, तो ये क्या होते हैं उस व्यक्ति में, मतलब अरिष्ट के लक्षण है। ये भी क्या होता है, अरिष्ट के लक्षण है, और इससे क्या होता है, आयु का क्षय होता है। विविध अरिष्ट, अब इसके अलावा और भी बहुत सारे अरिष्ट बता रहे हैं कि अभी तो इनसे रिलेटेड बता दिया, नासा से रिलेटेड, जीवा से रिलेटेड, ठीक है, केस से रिलेटेड, लेकिन इसके अलावा और भी अरिष्ट बता रहा है, तो देखना। रोगी का हाथ पैर पटकना, कभी प्रसन्न कभी विषादयुक्त। ये कह रहा है कि रोगी है ना हाथ पैरों को पटक रहा है, कभी प्रसन्न दिखाई देता है, कभी विषादयुक्त दिखाई देता है, तो ये भी अरिष्ट के लक्षण है। शील भ्रंश, जिन वस्तुओं से पहले प्रेम था अब द्वेष। शील भ्रंश किसको बोलते हैं, शील भ्रंश बोलते हैं कि जिन वस्तुओं से पहले प्रेम था ना, अब उनसे क्या हो गया, द्वेष हो गया, ठीक है, तो ये भी अरिष्ट का लक्षण है। ग्रीवा सिर का भार धारण नहीं करती, या फिर पृष्ठ शरीर का भार धारण नहीं करता, ठीक है, तो ग्रीवा मतलब गर्दन जो है वो किसका, सिर का भार जो है धारण नहीं कर पा रही, मतलब सिर को उठा के नहीं रख पा रही। या फिर जो पृष्ठ है, ठीक है, पीठ, वो शरीर का भारण, जो शरीर का भार जो है वो धारण नहीं कर पा रहा है, अतः रोगी जो है बैठ नहीं सकता। तो इस प्रकार के लक्षण भी क्या है, अरिष्ट के लक्षण है। फिर शरीर में लेप की तरह प्रतीत होना, तो शरीर में जो है कैसा प्रतीत हो रहा है कि जैसे शरीर के ऊपर लेप लगा दिया गया हो, इस तरह का प्रतीत हो रहा है। या फिर आहार को निगल नहीं सकता और जीवा कंठ में चली जाती है। तो ये कह रहा है कि आहार को है ना क्या नहीं कर सकता, निगल नहीं सकता, ठीक है, और जीवा कहाँ चली जाती, कंठ में चली जाती, मतलब छोटी हो जाती। तो इस प्रकार के जो है अगर किसी में लक्षण मिले तो ये भी क्या होते हैं, अरिष्ट के लक्षण होते हैं। तो यहाँ पे जो है अपना चैप्टर खत्म हो गया है। अब नेक्स्ट वीडियो में अपन नेक्स्ट चैप्टर के बारे में पढ़ेंगे। धन्यवाद।